MBBS, bds और BSc Nursing 2023 में admission के लिए MCC ने अपनी वेबसाइट अपडेट कर दी है और स्टेट अथॉरिटी को पब्लिक नोटिस भी दे दिया है कि वो अपना Result का डाटा कलेक्ट कर लें। अभी ये Counselling जल्द होने वाली है और ये कब से शुरू होगी इस वीडियो के लास्ट में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ कुछ स्टेट ने अपने स्टेट Counselling यानी कि MBBS BDS admission के लिए registration भी स्टार्ट कर दिए हैं। तो ये कौन-कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने registration स्टार्ट कर दिए हैं और इनमें कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, इनकी fees क्या रहेगी और लास्ट डेट क्या रहेगी और इनके साथ में इनमें कंडीशन क्या-क्या रहेगी इन स्टेट्स में, इनमें आपको कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में आपको बताऊँगा कि कौन-कौन से स्टेट के registration स्टार्ट हुए हैं और उसमें कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये नोटिस देख लेते हैं जो MCC ने हर एक स्टेट Counselling अथॉरिटी को दिया है कि वो MCC से अपना NEET 23 Result का डाटा कलेक्ट कर ली। ये हर साल MCC की तरफ से सभी स्टेट Counselling अथॉरिटी को नोटिस दिया जाता है और स्टेट Counselling अथॉरिटी द्वारा सभी कैंडिडेट का डाटा कलेक्ट करने के बाद में Counselling स्टार्ट कर दी जाती है। तो कुछ स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं, बाकी स्टेट के भी registration स्टार्ट होने वाले हैं। तो आइए हम देख लेते हैं कौन-कौन से स्टेट के अभी registration स्टार्ट हुए हैं और उनमें Counselling प्रोसीजर क्या है। Chopra Education चैनल आप देख रहे हैं और मैं Harsahay chopra आपको इसके बारे में जानकारी दे रहा हूं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जिन स्टेट की Counselling स्टार्ट हुई है यानी कि registration स्टार्ट हुई है। हालांकि Counselling का पूरा शेड्यूल तो अभी नहीं आया है, अभी MCC शेड्यूल जारी करेगा, पहले MCC का करेगा और उसके बाद में स्टेट Counselling अथॉरिटी के लिए शेड्यूल जारी करेगा, लेकिन registration स्टेट पहले स्टार्ट करवा देते हैं। तो केरला के registration ऑलरेडी क्लोज हो चुके हैं और इसके अलावा मणिपुर की private एक medical college है उसके लिए registration स्टार्ट है, आईपीयू के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। इनमें सभी कैंडिडेट को Counselling के लिए registration करना है, जिन्होंने पहले registration किया है उनको भी Counselling के लिए registration करना है। नए फ्रेश कैंडिडेट भी इसमें registration कर सकते हैं। तमिलनाडु के भी registration स्टार्ट हो गए हैं, मेघालय के registration स्टार्ट हो गए हैं। इसके अलावा गुजरात और मध्य प्रदेश ने भी अपने Counselling के लिए वेबसाइट अपडेट कर दी है, यानी कि 2023 की Counselling के लिए ये वेबसाइट अपडेट कर दी है। तो आइए अभी हम देखते हैं स्टेट वाइज इनकी कंडीशनें और शेड्यूल, इसके अलावा इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि NEET 23 admission के लिए हमने पेड Counselling अभी क्लोज कर दी है, फिर भी ऐसे कैंडिडेट जो हमारे ऊपर फेद करते हैं, हमारा चैनल रेगुलर देख रहे हैं, उनके लिए यहाँ मौका मिल सकता है, उनको हम उनके लिए पेड सर्विस दे सकते हैं। तो अगर आपने Counselling के लिए पूरी जानकारी लेनी है तो आप हमारी ये बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, ayush, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि 2023 के लिए इसमें चॉइस लिस्ट दे रखी है। इसके अलावा बाकी राउंड वाइज कट ऑफ भी दे रखी है इसमें 4 साल की प्रीवियस ईयर की, जिससे आप Idea लगा सकते हैं आपको कहाँ कॉलेज मिल सकती है। इसके बाद में स्टेट के लिए, सभी स्टेट के लिए Counselling प्रोसेस के बारे में इसमें बताया गया है, बॉन्ड वगैरह के बारे में और अदर काफी सारी इंफॉर्मेशन इस बुक में आपको मिलेंगी। इन तीनों बुक के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं इनको। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो इसमें ओपन कोटा के लिए भी सारी जानकारी दी गई है जो कैंडिडेट private में admission लेना चाहते हैं। ayush वेटनरी के लिए भी इसमें जानकारी दे रखी है all india quota के लिए। अब हम बात करते हैं स्टेट वाइज Counselling के बारे में, किन किन स्टेट के registration स्टार्ट हो गए हैं। तो मणिपुर में एक private कॉलेज है जहां के registration स्टार्ट हो गए हैं। Shija hospital and research institute ये एक private medical college है और इसमें registration स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट इसकी फिफ्थ जुलाई 23 रखी गई है। इसकी जो वेबसाइट है, इसकी वेबसाइट पर आप registration कर सकते हैं। जैसे ही वेबसाइट विजिट करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। रजिस्टर पर आप क्लिक करके registration कर सकते हैं। अगर इसका प्रोस्पेक्ट आपने डाउनलोड करना है तो प्रोस्पेक्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। मैं आपको बता दूं कि इसकी जो fees है वो 19 लाख पर ईयर है। हॉस्टल अलग है, ये सिर्फ ट्यूशन fees ही है 19 लाख मैनेजमेंट कोटा की। बाकी इसमें स्टेट्स की भी seat है। स्टेट्स कैंडिडेट के लिए इसमें स्टेट government seat के लिए fees कम होती है यहाँ पर। तो registration के लिए रजिस्टर पर क्लिक करना है आपको और आप registration कर सकते हैं। इसकी जो registration की वेबसाइट है एडमिशंस एट सॉरी ये मेल आईडी है इसका, जो इसकी वेबसाइट है registration की वो है सीजा अकेडमी डॉट कॉम, ये इसकी वेबसाइट है। इस पर आप जैसे ही registration पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप यहाँ पर registration पर क्लिक करेंगे, registration जो रेड में यहाँ दिखाया है इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस प्रकार का आपको इंटरफेस दिखाई देगा और आप इसमें application form फिल की कंडीशन पर फिल कर सकते हैं इस पर। और फिर इसके बाद में आपको फोन नंबर, ईमेल आईडी देना है और application number registered email ID पर आपको मिलेगा। तो ये सारी की सारी कार्रवाई आप कर सकते हैं। यहाँ पे जो admission का जो registration का प्रोसेस है वो बिल्कुल सिंपली होता है, हर जगह इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है। न्यू एप्लीकेंट पर आप क्लिक करके नया फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने पहले अप्लाई किया है तो ऑलरेडी अप्लाइड पर क्लिक कर सकते हैं। न्यू एप्लीकेंट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में इस प्रकार की इंफॉर्मेशन आए देनी है आपको। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। ये इसकी 19 लाख रुपए जो fees है, इसके कारण यहाँ जो क्वालिफाइड कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको भी यहाँ पर seat मिल जाती है। इसकी इतनी ज्यादा कट ऑफ नहीं रहती है क्योंकि ये मणिपुर स्टेट में सिचुएटेड है और यहाँ पर तकरीबन कैंडिडेट्स को seat मिल जाती है इसमें। अब नेक्स्ट में बात करते हैं हम तमिलनाडु स्टेट की। तो तमिलनाडु स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। तमिलनाडु के government के registration भी स्टार्ट हो गए हैं government कॉलेजेस के लिए। और यहाँ पर मैनेजमेंट की सीटें भी होती हैं जहां पर अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं सीजा में भी अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं मैनेजमेंट कोटा के थ्रू। और इसमें जो तमिलनाडु स्टेट में है मैनेजमेंट कोटा में भी आप admission ले सकते हैं। यहाँ की जो fees होती है वो थर्टीन पॉइंट फिफ्टी लाख से लेके फोर्टीन लाख तक इनकी fees है और हॉस्टल fees वगैरह ये अलग है, तो आप इसमें admission ले सकते हैं।
और इसमें admission लेने के लिए आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे। वेबसाइट, इसकी जो वेबसाइट है वो है, जो वेबसाइट है वो है T N selection, T N selection dot ये T N health dot T N dot G O V dot in और दूसरी वेबसाइट है T N medical selection dot O R G. तो इस वेबसाइट पर आप क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर आएंगे आपको यहाँ पर प्रोस्पेक्ट दिखाई देगा। इसमें अलग-अलग registration होता है। government कोटा के लिए आपको अलग registration करना है, मैनेजमेंट कोटा का अलग लिंक दिया होता है। तो आप अगर अदर स्टेट से हैं, मैनेजमेंट कोटा के अंडर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई ऑनलाइन यहाँ करना है आपको। प्रोस्पेक्ट मैनेजमेंट कोटा का यहाँ पर देख सकते हैं और अगर government कोटा के लिए करना है तो यहाँ पर आपको अप्लाई करना है इसमें। अब एक बार इसका हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो इसका जो शेड्यूल है वो ट्वेंटी एट जून से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट टेंथ जुलाई 23 शाम पांच बजे तक रखी गई है। तो इसमें आप इसकी वेबसाइट पर जाकर के आप registration कर सकते हैं। अभी registration करने के लिए प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है कि आप इसकी जैसी ही वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप सिंपली से इसका वेबसाइट पर registration कर सकते हैं। आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं तो वो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर सकते हैं यहाँ की वेबसाइट पर। इस पर नेक्स्ट अपडेट है आईपीयू से। आईपीयू के पहले registration हो चुके हैं लेकिन वो registration Counselling के लिए नहीं हुए थे। अभी सेंट्रलाइज्ड Counselling के लिए registration होने इसमें बाकी हैं क्योंकि इसमें दो प्रकार के registration होते हैं। एक ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई करना होता है जिसकी fees 1500 होती है और एक Counselling के लिए यहाँ पर आपको registration करना है जिसकी fees 1000 रुपीज है। तो ये दोनों registration हर एक कैंडिडेट को करने होते हैं। तो एप्लीकेशन के लिए registration पहले भी ओपन हुए थे, जिन कैंडिडेट्स ने registration कर दिया था उनको अभी Counselling के लिए वन थाउजेंड रुपीज देकर के registration करना है। और जो फ्रेश registration करना चाहते हैं, जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है, वो एप्लीकेशन भी फिल कर सकते हैं और उसके बाद में सेंट्रलाइज Counselling के लिए registration भी कर सकते हैं। मैं बता दूं आपको आईपीयू में यहाँ दो कॉलेज government की जो है एनडीएमसी और बाबा साहिब, उनके लिए registration करना होता है और एक एसीएमएस है उसके लिए registration करना है। उसके लिए, इसके अलावा आप बीएससी नर्सिंग के लिए भी registration कर सकते हैं, वो भी ओपन है। इसकी वेबसाइट ipu.ac.in है, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। fees वगैरह के बारे में यहाँ डिटेल्स है इसके अंदर। इसके बाद इसका एक बार notice देख लेते हैं। तो जिन कैंडिडेट ने पहले registration किया है वो Counselling के लिए वन थाउजेंड रुपीज देकर registration करेंगे। उनकी लास्ट डेट थर्ड जुलाई 23 रात ग्यारह बज के पचास मिनट पर है, पचास मिनट तक है। इसके बाद में जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक registration नहीं किया है वो दोनों प्रकार का registration करेंगे। वन थाउजेंड इसका सेंट्रल Counselling के लिए registration है वो fees देकर के registration करेंगे और एप्लीकेशन fees 1500 है उसके लिए registration करेंगे। इसकी डेट भी सेम ही है, 28 से स्टार्ट हो चुकी है और थर्ड जुलाई 23 तक इसकी लास्ट डेट रहेगी, तो आपको आईपीयू पर registration करना है। जो कैंडिडेट जिन्होंने दिल्ली से इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास कर रखी है वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। ये सारी कंडीशनें इसके ब्राउज़र में दे रखी हैं, तो आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में आईपीयू का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 1 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। तो जिन कैंडिडेट्स ने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं उनके लिए ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और उसकी डेट लास्ट रहेगी टेंथ जुलाई 23। अगर इनमें कोई कमी होती है तो आप अपना लॉगिन करके चेक करते रहें। आईपीयू द्वारा आपको इंटीमेट किया जाएगा कि आपके कौन से डॉक्यूमेंट्स में कमी है और कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको री अपलोड करना है। तो आप जिन कैंडिडेट्स ने पहले registration किया है वो आईपीयू की वेबसाइट पर प्रॉपर अपना लॉगिन करके चेक करते रहें कि आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी तो नहीं है। ये रिजर्वेशन कैंडिडेट्स के लिए है जो रिजर्व कैंडिडेट हैं, जो S C, S T, OBC, K M और PWD, defence, Jain minority, Sikh minority, EWS, Muslim minority और आर्मी के कैंडिडेट हैं, उनके लिए रिजर्वेशन के लिए ये लास्ट डेट टेंथ जुलाई है, ऑनलाइन ही वेरिफिकेशन होगा। अब इसका अप्लाई करने के लिए IPU dot admissions dot nic dot in की वेबसाइट पर आप जैसे ही विजिट करोगे आईपीयू registration 2023 यहाँ लिखा मिलेगा। आपको Counselling के लिए भी registration वन थाउजेंड रुपीज देकर के यहाँ से ही करना है और अगर आप फ्रेश registration कर रहे हैं तो यहाँ से ही करना है। अगर फ्रेश registration करना है तो आपको यहाँ से registration करना है। अगर यहाँ फ्रेश कैंडिडेट registration का टेब है वहां पर आपको क्लिक करना है। अगर आपने पहले registration किया है वन थाउजेंड रुपीज दे करके आप यहाँ Counselling के लिए registration करना है तो आप यूजर आईडी पासवर्ड डाल करके साइन इन करेंगे तो आप यहाँ से वन थाउजेंड रुपीज दे करके registration कर सकते हैं। और फ्रेश कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक कोई भी registration नहीं किया है वो यहाँ से कर सकते हैं। दोनों प्रकार की fees आपके यहाँ डिपॉजिट हो जाएगी। अब नेक्स्ट है मेघालय स्टेट से, तो मेघालय स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। मेघालय की जो वेबसाइट है M E G health dot G O V dot in है, इस पर आपने registration करना है तो अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अगर आपने यहाँ पर इसका नोटिफिकेशन देखना है तो इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर व्हाट्स न्यू में आपको ये दोनों फैसिलिटी मिल जाएगी। तो हम यहाँ पर एक बार इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो इसकी जो लास्ट डेट रहेगी ट्वेल्थ जुलाई 23 शाम चार बजे तक रहेगी, यानी कि चार बजे तक आप इसका ट्वेल्थ जुलाई 23 तक मेघालय स्टेट में registration कर सकते हैं या मेघालय में government के लिए ही registration कर सकते हैं, कोई यहाँ private कॉलेज नहीं है यहाँ पर। अब बात करते हैं कि इसके लिए registration कैसे करना है। तो जो मैंने वेबसाइट आपको बताई है अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पर जैसे ही क्लिक करेंगे सिंपली से आपका ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपने फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आप मेघालय स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं इस प्रकार से। बाकी एमपी ने भी अपने registration स्टार्ट नहीं किए हैं अभी, लेकिन वेबसाइट अपडेट कर दी है। इसकी website D M E dot M P online dot G O V dot in है, इस पर आप registration कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल इसमें कोई शेड्यूल जारी नहीं किया है, कोई लेटेस्ट इन, जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो नहीं दिए गए हैं। यहाँ इस वेबसाइट पर आपको एमपी स्टेट की पूरी जानकारी मिलेगी। इसके भी registration जल्द स्टार्ट होने वाले हैं। गुजरात स्टेट की वेबसाइट भी M E D ADM Gujarat dot O R G है। यहाँ पर ये वेबसाइट अपडेट कर दी गई है NEET 2023 की Counselling के लिए। इसके registration भी जल्दी स्टार्ट हो जाएँगे। तो बाकी स्टेट के जैसे जैसे registration स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी मेन बात यह है कि MCC की Counselling कब स्टार्ट होगी, ये हर एक स्टूडेंट के दिमाग में अभी ये क्वेश्चन आ रहा है कि MCC की Counselling की स्टार्टिंग डेट क्या रहेगी। तो मैं आपको बता दूँ कि जिस दिन से ये नोटिस दिया जाता है Result कलेक्ट करने के लिए, जिस दिन से ये Result कलेक्ट करने के लिए MCC द्वारा नोटिस दिया जाता है स्टेट को, इसके 10 से 12 डेज के बाद ये Counselling स्टार्ट हो जाती है। इसका शेड्यूल तो पहले आ जाता है, लेकिन 10 से 12 डेज के अंदर अंदर Result का जो डेट दिया जाता है डाटा कलेक्ट करने का स्टेट्स को MCC द्वारा, उसके 10 से 12 डेज के अंदर अंदर ये Counselling स्टार्ट हो जाती है। तो हम आशा कर रहे हैं कि ये 10 जुलाई के नियर बाई ये Counselling स्टार्ट हो जाएगी। 10 जुलाई 23 के नियर बाई ये Counselling स्टार्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। हालाँकि शेड्यूल पहले आ जाएगा, लेकिन अभी Counselling वेबसाइट अपडेट हो चुकी है MCC की। अभी इसमें 23 का शेड्यूल आना बाकी है, स्टेट का शेड्यूल आना बाकी है और ये शेड्यूल जल्द आ जाएगा, तो ये Counselling 10 जुलाई के नियर बाई स्टार्ट हो जाएगी। ऐसी पॉसिबिलिटी है क्योंकि ऐसा पहले होता आ रहा है। तो ये जानकारी थी Counselling के बारे में। मैं यहाँ पर आपको एक बता दूँ, यहाँ पर स्टूडेंट को काफी कंफ्यूज है कॉमन Counselling को लेके। तो कॉमन Counselling इस बार नहीं होगी क्योंकि स्टेट को MCC द्वारा डाटा दिया जा रहा है, तो इस बार के लिए कॉमन Counselling के लिए कोई चांसेस नहीं है। ये आप देख सकते हैं MCC के पब्लिक नोटिस से जो स्टेट को दिया है डाटा कलेक्ट करने के लिए। अगर ये कॉमन Counselling होती तो MCC को स्टेट के लिए डाटा नहीं दिया जाता, ये MCC ही Counselling करवाती। लेकिन ये अभी बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि इस बार 2023 के लिए कॉमन Counselling नहीं होगी, ये 24 में शुरू होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। ये हमने आपको पहले भी बता दिया था कि इसमें सॉफ्टवेयर बनता है, काफी समय लगता है, उस सॉफ्टवेयर में सारी स्टेट की एलिजिबिलिटी डाली जाती है, तो इसके लिए काफी समय लगता है और अभी समय नहीं है, इसलिए इस बार कॉमन Counselling के कोई चांस नहीं है। ये क्लियर हो चुका है MCC के नोटिस से। तो ये जानकारी थी Counselling के बारे में, अपडेट जो मैंने आपको दिया है। नेक्स्ट अपडेट जैसे जैसे स्टेट्स के और या फिर MCC के मिलते जाएँगे हम आपको इन्फॉर्म करते जाएँगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।